Hello student, welcome back to my YouTube channel. आज हम पढ़ेंगे karun ras ki paribhasha, जो बोर्ड एग्जाम के लिए इम्पोर्टेंट है। सबसे पहले पढ़ाएंगे इसकी परिभाषा, उदाहरण और स्पष्टीकरण, और साथ ही साथ ये बताएंगे कि उदाहरण से स्पष्टीकरण कैसे लिखा जाता है। तो सबसे पहले पढ़ेंगे इसकी परिभाषा। तो स्टूडेंट, आगे पढ़ने से पहले मेरी आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, यदि आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके साइड वाले बेल आइकन को प्रेस कर दें। तो स्टूडेंट, किसी भी रस के परिभाषा की स्टार्टिंग उसके स्थायी भाव से करते हैं। जैसे कि करुण रस का स्थायी भाव शोक है। जैसे कि हमें वीर रस की परिभाषा लिखनी है तो वहां लिखेंगे वीर रस का स्थायी भाव उत्साह होता है। इसी प्रकार किसी भी रस के परिभाषा की स्टार्टिंग उसके स्थायी भाव से कर सकते हैं। अब आगे पढ़ेंगे, किसी प्रिय व्यक्ति या वस्तु के नष्ट हो जाने पर हृदय में जो भाव उत्पन्न होता है वही शोक होता है। यहाँ शोक का मतलब दुख होता है। अब आगे पढ़ेंगे, जब शोक नामक स्थायी भाव जब विभाव, अनुभाव और संचारी भावों से सहयोग करता है तब करुण रस की निष्पत्ति होती है। तो दोबारा पढ़ेंगे, करुण रस का स्थायी भाव शोक है। किसी प्रिय व्यक्ति या वस्तु के नष्ट हो जाने पर हृदय में जो भाव उत्पन्न होता है वही शोक होता है। जब शोक नामक स्थायी भाव जब विभाव, अनुभाव और संचारी भावों से सहयोग करता है तब करुण रस की निष्पत्ति होती है। जब किसी प्रिय व्यक्ति या वस्तु के नष्ट हो जाने पर हृदय में जो भाव उत्पन्न होता है वही शोक होता है। और जब स्थायी भाव और विभाव, अनुभाव और संचारी भाव, जब ये चारों भाव आपस में संयोग करते हैं तब एक करुण रस की निष्पत्ति होती है। इसी प्रकार सभी रसों की निष्पत्ति स्थायी भाव, विभाव, अनुभाव और संचारी भाव से होती है। अब पढ़ेंगे इसका उदाहरण। यह बहुत आसान उदाहरण है जो आपको एक ही बार पढ़ने में याद हो जाएगा। तो ब्लैक पेन से हेडिंग डालेंगे उदाहरण। आगे पढ़ेंगे, मणि खोए भुजंग सी जननी, फंसा पटक रही थी शीस, अंधी आज बनाकर मुझको किया न्याय तुमने जगदीश। इस उदाहरण में श्रवण की माता का करुण दशा में वर्णन किया गया है। आपने श्रवण कुमार की कहानी तो पढ़ी होगी, मैं एक बार आपको शॉर्ट में बता देती हूँ। एक बार श्रवण कुमार अपने अंधे माता पिता के लिए जल लेने नदी गए थे और उसी समय राजा दशरथ पशुओं का शिकार करने निकले थे। और जैसे ही श्रवण कुमार अपना लोटा पानी में डुबेते हैं तब उस समय राजा दशरथ को लगता है कि नदी के पार कोई जानवर है और जानवर समझकर राजा दशरथ अपना तीर चला देते हैं। उससे श्रवण कुमार की मृत्यु हो जाती है। और जैसे ही श्रवण कुमार की मृत्यु का पता उनकी माता को चलता है तो उनकी माता विलाप करते हुए कहती हैं। अब इसी प्रकार इसका दोहा पढ़ते हैं, मणि खोए भुजंग सी जननी, फंसा पटक रही थी शीस। इसका अर्थ है कि जिस तरह किसी सांप की मणि खो जाने पर वह व्याकुल होकर अपना फन पटकता है, उसी तरह उसका मणि समान पुत्र श्रावण की मृत्यु होने पर ये माँ अपना सिर पटक पटक कर विलाप कर रही है और प्रभु से कह रही है, अंधी आज बनाकर मुझको किया न्याय तुमने जगदीश। तो इस तरह विलाप करते हुए श्रवण कुमार की माता प्रभु से कह रही हैं कि हे प्रभु, तुमने मेरे पुत्र को छीनकर मुझे अंधा और असहाय बना दिया, क्या यही तुम्हारा न्याय था? अब पढ़ेंगे इस दोहे का स्पष्टीकरण। तो स्पष्टीकरण को मैं इस प्रकार बताऊंगी कि किसी भी रस के दोहे का स्पष्टीकरण आप बिना याद करे लिख सकते हो। हेडिंग डालेंगे स्पष्टीकरण। इसका पॉइंट नंबर एक है स्थायी भाव। सबसे पहले पढ़ेंगे स्थायी भाव। स्थायी भाव किसे कहते हैं? मनुष्य के हृदय में जो भाव हर समय छिपा रहता है वह अवसर पाते ही जागृत हो जाता है, वही स्थायी भाव कहलाता है। जैसे हंसना, दुखी होना, दया करना, प्रेम करना। तो इसी प्रकार श्रावण की मृत्यु होने पर उनकी माता बहुत दुखी होती हैं, तो इसका स्थायी भाव शोक होगा। शोक किसे कहते हैं? दुखी होने को। अब पढ़ेंगे पॉइंट नंबर दो विभाव। अब विभाव किसे कहते हैं? अब पढ़ेंगे पॉइंट नंबर दो विभाव। अब विभाव किसे कहते हैं? जिन कारणों से मन में स्थित शांत छिपा भाव जागृत होता है विभाव कहलाता है। जैसे कि श्रवण की मृत्यु पर उनकी माता बहुत दुखी होती हैं, उनके मन में एक दुख का भाव उत्पन्न हो रहा है। अब इसके भी दो खंड है, क खंड है आलंबन और ख खंड है उद्दीपन। अब आलंबन किसे कहते हैं? जिस वस्तु या व्यक्ति के कारण किसी व्यक्ति में स्थायी भाव उत्पन्न होता है वह आलंबन कहलाता है। यानी अस्थायी भाव क्या है? इसका शोक है। शोक मतलब दुख। तो श्रवण की माता किन कारणों से दुखी हैं? मतलब श्रवण की मृत्यु हो जाने के कारण। तो इनका आलंबन होगा श्रवण। अब है आश्रय। अब आश्रय किसे कहेंगे? जो इस दोहे को पढ़ रहा है उसे क्या कहेंगे? पाठक। तो इसका आश्रय क्या हुआ? पाठक। अब इसका ख खंड है उद्दीपन। अब उद्दीपन किसे कहते हैं? जो कारण स्थायी भाव को उत्तेजित करते हैं उद्दीपन कहलाते हैं। तो राजा दशरथ वहां नहीं आते तो श्रवण कुमार की मृत्यु नहीं होती। तो उद्दीपन में लिखेंगे राजा दशरथ की उपस्थिति। अब पॉइंट नंबर तीन है अनुभाव। अनुभाव किसे कहते हैं? मन में आने वाले स्थायी भाव के कारण जो शारीरिक क्रियाएं होती हैं, यानी मन में आने वाले स्थायी भाव, जो स्थायी भाव मैंने बताया था, दुखी होना, हंसना, इनके कारण जो बाह्य शारीरिक क्रियाएं आती हैं वो अनुभाव कहलाती हैं। मतलब श्रवण कुमार की मृत्यु के कारण उनकी माता सिर पटक पटक कर रोती हैं, तो इसमें शारीरिक क्रिया क्या हो रही है? सिर पटकना। तो इसका अनुभाव होगा सिर पटकना, प्रलाप करना आदि। अब पॉइंट नंबर चार है संचारी भाव। अब संचारी भाव किसे कहते हैं? मनुष्य में अस्थिर मनोविकारों को संचारी भाव कहते हैं। ये पानी के बुलबुलों के समान मिलते जुलते रहते हैं। तो इसका संचारी भाव है स्मृति, विषाद आदि। तो स्टूडेंट इस प्रकार करुण रस की परिभाषा और उदाहरण और स्पष्टीकरण कंप्लीट हो गए हैं। तो स्टूडेंट वीडियो कैसी लगी कमेंट बॉक्स में जरूर बताना। तो स्टूडेंट नेक्स्ट वीडियो में पढ़ाएंगे हम वीर रस की परिभाषा, उदाहरण और उसका स्पष्टीकरण। तो डियर स्टूडेंट वीडियो कैसी लगी? अच्छी लगी हो तो लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर देना, जिससे कि नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।